हेलो बच्चों, geokids में आप सभी का फिर से स्वागत है। बच्चों, आज हम अर्थ के सभी क्लाइमेट जोन्स को पढ़ने वाले हैं। तो बच्चों चलिए स्टार्ट करते हैं। बच्चों, अर्थ के क्लाइमेट जोन्स को लैटिट्यूड से अलग-अलग किया जाता है, जिससे अर्थ के सरफेस बनते हैं। इनमें सबसे खास है इक्वेटर, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न। उसके बाद आर्कटिक सर्कल और अंटार्कटिक सर्कल। दो ट्रॉपिक के बीच के एरिया को टॉरिड जोन या Tropical zone भी कहते हैं। बच्चों, टॉरिड जोन रीजन अर्थ का सबसे गर्म हिस्सा है, क्योंकि इस हिस्से में सन की रेज सबसे ज़्यादा पड़ती हैं, जिससे यह रीजन बहुत ही गर्म हो जाता है। Solstice और इक्विनॉक्सेस के टाइम सन की रेज इस रीजन में सीधे पड़ती हैं, जिसके कारण यहाँ का टेम्परेचर और भी हाई हो जाता है। तो बच्चों, पहले जानते हैं Solstice और इक्विनॉक्सेस के बारे में। ये दोनों क्या हैं? Solstice साल का वो टाइम है जब सन की रेज सीधा पड़ती हैं और इसे समर Solstice भी कहते हैं। यह 22 जून को होता है। विंटर Solstice जब सन की रेज साउदर्न रीजन पर पड़ती है तब इसे विंटर Solstice कहते हैं। यह 22 दिसंबर को होता है। अब जानते हैं इक्विनॉक्सेस के बारे में। यह क्या होता है? इक्विनॉक्सेस साल में दोनों में से किसी एक बार जब सन इक्वेटर को क्रॉस करता है तो दिन और रात बराबर होते हैं। यह हमेशा 21 मार्च और 23 सितंबर के दिन होता है। इस दिन दिन और रात दोनों बराबर होते हैं। अब आते हैं Temperate zones पे। यह दो ट्रॉपिक्स और नॉर्थ आर्कटिक सर्कल और साउथ अंटार्कटिक सर्कल के बीच आता है। बच्चों, इस रीजन में चार मौसम होते हैं, सर्दी, गर्मी, बसंत और पतझड़। बच्चों, यहाँ ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इस रीजन में सन की रेज सीधा नहीं बल्कि तिरछा पड़ती हैं। बच्चों, अब पढ़ते हैं फ्रिजिड जोन के बारे में। बच्चों, यह अर्थ की सबसे ठंडी जगह है।
यह आर्कटिक और अंटार्कटिक सर्कल के अंडर में आते हैं, इसलिए यहाँ हमेशा बर्फ़ जमी रहती है। बच्चों, यहाँ पर छः महीने का दिन और छः महीने की रात होती है। तो बच्चों, अब आपको समझ में आया कि हमारे अर्थ का क्लाइमेट कैसे चेंज होता रहता है। ऐसे ही मज़ेदार फैक्ट्स के लिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.